अगर आप एनएसपी का फॉर्म भरना चाहते हैं नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आकर एकेडमिक ईयर तेईस और चौबीस के लिए, तो मैं आपको बता दूं फॉर्म भराना शुरू हो चुका है। जिन लोगों का इसका वेट था वो लोग अब जो है तैयार हो जाएं इस फॉर्म को भरने के लिए। मैं आपको बता दूं एनएसपी एक पोर्टल है, यहाँ पे अनेक तरह का स्कीम आता है। स्कीम के माध्यम से जो है आप इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे तब आपको जो है स्कॉलरशिप की राशि दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि आप एनएसपी पे और एनएसपी एक स्कॉलरशिप, सिर्फ एक ये पोर्टल है, इस पर बहुत सारा स्कीम आता है, उस स्कीम के आधार पर आपको जो है इसमें छात्रवृत्ति यानी कि स्कॉलरशिप दिया जाता है। अभी एक स्कीम निकल कर आया है जिसका कि ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो चुका है एनएसपी के माध्यम से, जिसमें आपको जो है प्रत्येक वर्ष बारह हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी तकरीबन चार साल तक। इसमें कक्षा जो है नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र छात्राएँ अप्लाई कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि जो है इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत कुछ ऐसे डाउट्स होंगे और बहुत ऐसी बात होंगे जो बताया जाएगा, तो आप चाहते हैं कि आपको इसके जानकारी प्राप्त हो और क्या कैसे है, कौन लोग भर पाएंगे, कौन लोग नहीं भर पाएंगे, साथ में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कब से कब तक इस फॉर्म को भरा जाएगा, हम हर एक बात इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप चाहते हैं आपको इस तरह का अपडेट मिलता रहे तो आप आज ही हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए। चलिए बिना कोई देरी किए आपको हम सबसे पहले नोटिफिकेशन दिखाते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या कह रहा है, कब से कब तक जो है यह फॉर्म फिल होगा, साथ में यह कौन सा स्कीम आया हुआ है, किस स्कीम के तरह तहत जो है एनएसपी के पोर्टल पर वो फॉर्म भरा जाएगा, साथ में वह लिंक कहाँ से मिलेगा जहाँ से आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे और कितने बच्चे या फिर कौन-कौन से बच्चे इस स्कीम के लिए एलिजिबल होंगे। चलिए बिना कोई देरी के आपको बताते हैं। सबसे पहले यह नोटिस आप देख लीजिए, सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से निकाला गया है, जहां पे लिखा गया है, देख सकते हैं, government of India, ministry of education, department of education, school and electricity secondary scholarship section, यहाँ पे ये चीज़ लिखा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन किया गया है, देख सकते हैं, open of the national scholarship portal NSP for A Y. A Y का मतलब होता है एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस under national means cum merit scholarship scheme, जिसको हम N double M double S भी बोलते हैं। इसी स्कीम के माध्यम से जो है आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसका कि आवेदन होना शुरू हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो है ओपनिंग डेट क्लियरली दिया गया है। ओपनिंग डेट के तौर पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एक अक्टूबर से ये शुरू है दो हज़ार तेईस से। लास्ट डेट इसका जो है सबमिट करने का वो तीस नवंबर दो हज़ार तेईस रखा गया है। और last date of I N O level verification का, इसका मतलब होता है I N O का मतलब इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर जो है वो वेरिफिकेशन आपको पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक करेंगे। और लास्ट सेकेंड वेरिफिकेशन जो होगा वो 30 दिसंबर 2023 तक होगा। अब ये तो था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जारी किया है प्रत्येक स्टेट के लिए। अब हम स्टेट वाइज देख लेते हैं कि उसका क्या अपडेट है। हमारे पास एक इस तरह का है, जैसे देखते हैं ये बिहार सरकार का है, जहाँ क्लियरली जो है यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। कुछ इसमें महत्वपूर्ण बातें हैं कि जैसे कि कौन-कौन लोग भर पाएंगे और कहाँ से कब कैसे इसका क्या प्रक्रिया है आवेदन का, हर एक बात इसके अंदर बहुत सारा चीज़ इसके अंदर इंक्लूड किया गया है जो आपके साथ अभी हम एक्सप्लेन करेंगे। अगर आप इस नोटिफिकेशन को समझते हैं हमारे माध्यम से तो होपफुली आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। सबसे पहले विषय में देखिए आके यहाँ पे लिखा हुआ है स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, शिक्षा मंत्रालय, भारत सरकार, नई दिल्ली, राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा। याद रहे ये जो आप देख रहे हैं जिसको कि हम बोलते हैं एन एम डबल एम जो है एस स्कॉलरशिप, उसको हम हिंदी में राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति योजना भी कहते हैं। याद रहे यह फॉर्म जो है छात्रवृत्ति योजना जो है इस जो है एन डबल एम एस ये जो है छात्रवृत्ति योजना का फॉर्म ऑनलाइन होता है। इसमें जो है कक्षा आठ से आठ, आठवीं में अगर हैं तो आप नौवीं के लिए फॉर्म भर सकते हैं। अगर इस, इसका एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, याद रहे, और इस एंट्रेंस एग्ज़ाम को आप निकालते हैं तो आप जो है एनएसपी के माध्यम से आपको जो है बारह बारह हज़ार रुपये की राशि चार साल तक, यानी कि नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं जो है आपको बारह बारह हज़ार रुपये करके स्कॉलरशिप की राशि दी जाएगी। अब रही बात कि इसमें अब कौन लोग भर पाएंगे, तो ये वही लोग भर पाएंगे जो लोग जो है इसका एग्ज़ाम निकाल चुके हैं, यानी क्वालिफाई कर चुके हैं। आपको हम बता दें अगर आप भी इस एग्ज़ाम को देना चाहते हैं या फिर क्वालिफाई करना चाहते हैं तो उसका भी डेट आ चुका है। एन एम डबल एस का परीक्षा जो है 2023 में 10 अक्टूबर 2023 से इसका फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा एंट्रेंस एग्जाम का। तो अगर आप एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं तो उसका भी नोटिफिकेशन आ चुका है, जो भी हम आपको हाल में दिखा देंगे, और उसको दे के आप फिर से जो है एकेडमिक ईयर का इस फॉर्म को भर पाएंगे और प्रत्येक साल जो है आप बारह हज़ार रुपये की राशि ले पाएंगे। अब चलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ हम उसके बारे में बात करते हैं। छात्रवृत्ति परीक्षा यहाँ पे एकेडमिक ईयर तेईस बाईस तेईस के लाभार्थियों द्वारा एनएसपी पर आवेदन संबंध में, यानी कि जो लोग आप इस एग्जाम को निकालते हैं एन डबल एम एस इस स्कीम स्कॉलरशिप को निकालते हैं एग्जाम को, उस छात्राओं को जो क्वालिफाई कर जाते हैं यानी जो पास कर जाते हैं इस एग्जाम को, एंट्रेंस एग्जाम को, उनको जो है एनएसपी के पोर्टल पर जाकर अप्लाई करना होता है इस छात्रवृत्ति के लिए, तभी उनको राशि दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि आप एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई कर गए और आपको पैसा आ जाएगा अकाउंट में, ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। आप चलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रोजेक्ट ईयर तेईस चौबीस के लिए राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति परीक्षा के सफल लाभार्थियों को, क्लियरली एक बात समझ लीजिए, इसका जो ये जो राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति योजना है इसको हम शॉर्ट में N double M double S भी बोलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है लाभार्थी को नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर एनएसपी पर रजिस्ट्रेशन कर छात्रवृत्ति हेतु ससमय ऑनलाइन आवेदन करना है। अगर आप इस एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा एनएसपी के पोर्टल पे। अब बोला जाता है यहाँ पे ससमय ऑनलाइन आवेदन करना है, साथ ही N double S double के परीक्षा की दो हज़ार बीस एवं इक्कीस और बाईस में सफल एवं आधारक छात्र छात्राओं को एनएसपी पर वर्ष तेईस चौबीस की छात्रवृत्ति हेतु एप्लीकेशन का ऑनलाइन रिन्यूअल करना होगा। आप देखिए यहीं पे समझना है, जो लोग, जो छात्र जो इसका एग्ज़ाम निकाले थे N double M double S का परीक्षा बीस इक्कीस एवं बाईस में सफल हुए थे, यानी कि एग्ज़ाम क्वालिफाई किए थे, वैसे छात्र छात्राएँ एनएसपी पर तेईस चौबीस जो भी एकेडमिक ईयर का जो फॉर्म आया हुआ है छात्रवृत्ति हेतु, उसका जो है आप सिर्फ रिन्यूअल करेंगे, आप फ्रेश एप्लीकेशन नहीं भरेंगे। आप एक बात क्लियरली समझ लीजिएगा कि फ्रेश एप्लीकेशन वही भरेंगे जो कि इस बार पास किए हैं बाईस एक दो हज़ार तेईस में, जिसके विषय में अभी आपको हम आगे भी बताएंगे इसी एप्ली इसी नोटिफिकेशन में। अब देखिए आइए नीचे यहाँ पे जो क्लियरली मेंशन किया गया, जो ये तीन चीज़ देख सकते हैं, दिनांक बाईस एक दो हज़ार तेईस को आयोजित परीक्षा में सफल छात्र छात्राओं को शैक्षणिक सत्र तेईस चौबीस यानी एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस अर्थात कक्षा नौवीं की छात्रवृत्ति के लिए एनएसपी पर फ्रेश रजिस्ट्रेशन के पश्चात अप्लाई करेंगे। यानी अगर आप N double M double S का एग्ज़ाम दिए थे, क्वालिफाई कर चुके थे, जो कि आप बाईस एक दो हज़ार तेईस में आयोजित हुआ था ये एग्ज़ाम, अगर ये आप क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपको सिंपली जो है नया रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे बताया जा रहा है फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे देखिए ये चीज़ लिखा हुआ मेंशन किया गया है। अब देखिए दो नंबर में पॉइंट में है कि N M M double S परीक्षा बाईस में सफल, यानी अगर आप दो हज़ार बाईस में इस एग्जाम को क्वालिफाई किए थे तो छात्र छात्राओं को टेंथ की छात्रवृत्ति के लिए N double M double S परीक्षा इक्कीस, यानी कि अगर आप बीस बाईस इक्कीस में अगर आप पास किए हैं, अगर आप एलेवेंथ इक्कीस में किए हैं तो वैसे छात्र अगर बीस में किए हैं, यानी कि बीस इक्कीस बाईस में अगर आप इस एग्ज़ाम को निकाले हैं, याद रहे, तो आपको रिन्यूअल करना होगा। क्लियरली यहाँ चीज़ बताया गया, देख सकते हैं। परीक्षा अगर आप बाईस निकाले हैं सफल हुए हैं, इक्कीस में सफल हुए हैं, और अगर आप बाईस में बीस में सफल हुए हैं कक्षा बारहवीं में, ग्यारहवीं में और दसवीं में, तो वो ऐसे लोग रिन्यूअल करेंगे अपने फॉर्म को। अब कुछ इसका जो है डेट दिया रखा है, डेट है समझ आइए, यहाँ पे इस स्कीम का नाम है समझिए N double M double S जो है क्लियरली यहाँ बताया गया है। ये जो शुरू हो चुका है एक दस दो हज़ार तेईस से शुरू हो चुका है, जो कि आप ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हैं, जो आगे आपको हम बताएंगे लिंक कहाँ से मिलेगा। इसकी अंतिम तिथि तीस ग्यारह दो हज़ार तेईस रखी गई है और इसका last date of I N O level verification, इसका मतलब होता है जो है इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर, जो कि देखिए यहाँ पे उसका फुल फॉर्म भी दे रखा है, वो पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस तक इसका वेरिफिकेशन होगा। और last date of D N O level verification तीस बारह दो हज़ार तेईस रखा गया है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं district nodal officer D N O, तो इनका जो है तीस बारह तक इसका जो है वेरिफिकेशन होगा। तो ये तो था कि डेट साथ में कौन-कौन लोग भर पाएंगे। एक बात आप क्लियरली समझ लीजिए, अगर आप नए छात्र हैं और आप जो है इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो आप इसको नहीं भर सकते हैं। इसको भरने के लिए आपके पास सबसे पहले ये जो है आप देख सकते हैं राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति योजना, इसको आपको जो है पहले एग्जाम क्वालिफाई करना होगा, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं national means cum merit.
स्कॉलरशिप योजना, इसी के तहत जो है इसको हिंदी में हम जो है यह बोलते हैं राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति परीक्षा। इसी को अगर आप पास करते हैं तो भर पाएंगे। अब आते हैं, बात करते हैं आपका ये जो है कहाँ से इसका लिंक मिलेगा। आप जब यहाँ इसके एनएसपी के पोर्टल पर जब आप आएंगे तो नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे ये देखिए अभी जो आपको हमने बताया यह सेंट्रल स्कीम के तहत आता है। आप देखिए यहाँ पे सेंट्रल स्कीम है, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखने को मिलेगा जो है इस तरह का सारा स्कीम, सेंट्रल स्कीम में जितने भी लिस्टेड हैं ये सारा लिस्ट आ जाएगा यहाँ पे। अब आपको देखना है यहाँ पे आके कि ये जो स्कीम है किसके तहत है। तो यहाँ पे दे रखा है देखिए department of school education electricity. चलिए इसको आके आप सर्च यहाँ पे देख लीजिए, इसमें ये चीज़ मेंशन किया गया या फिर नहीं किया। यहाँ आते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे दे रखा है डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, यहाँ पे देखिए स्कूल एजुकेशन। इस पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली जो है यहाँ पे कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पे स्कीम का नाम भी क्लियरली लिखा हुआ है national means cum merit scholarship, जिसको हम जो है NMMS scholarship बोलते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्कीम क्लोजिंग डेट जो है ओपन टिल तीस ग्यारह दो हज़ार तेईस, यहाँ भी डेट आ चुका है। और जो है कुछ कुछ चीज़ें जो है यहाँ पे ओपनिंग सून लिखा हुआ है। आपको अप्लाई करना है अगर सिंपली गूगल पर आना है, लिखना है ROCK STAR EDUCATION dot in और या फिर रॉक स्टार लिखिए, कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का वेबसाइट खुलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है Bihar N double M S scholarship तेईस चौबीस तेईस चौबीस पच्चीस। इस पर सिंपली इस पर क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक करते हैं तो जब नीचे आएगा तो आपको जो है हर एक डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे। अन्यथा आप एक चीज़ आपको और हम बताते हैं, वो भी देख लीजिए। आप नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे दे रखा है एक बगल में एन डबल एस जो है तेईस चौबीस का, ये चौबीस पच्चीस का है। आपको तेईस चौबीस वाले पे क्लिक करना है। इस पर जब क्लिक करेंगे तो इसके रिगार्डिंग हर एक बात को यहाँ पे दिया गया है। जो बच्चे नए हैं, जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं इस बार इस एग्जाम इस स्कॉलरशिप के लिए, उसका भी डेट दस अक्टूबर से खुल जाएगा और जो है यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली तीन नवंबर तक इसका फॉर्म भी भराएगा। तो आप इस एग्जाम को देना चाहते हैं तो देख सकते हैं इसके विषय में रिगार्डिंग हर एक बात दिया गया है, इसको भी देख लेंगे। अदरवाइज जब नीचे आएंगे तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं एनएसपी के लिए। साथ में जो है अगर आप क्वालिफाई कर गए तो इस पर क्लिक करके आप फॉर्म भर लें। अगर आप इस बार एग्जाम देना चाहते हैं तो आप जो है दस तारीख से एग्जाम इसका दे पाएंगे, यानी कि फॉर्म भर पाएंगे एग्जाम के लिए। तो इसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, उस पर क्लिक कर कर आप देख लेंगे। उम्मीद करते हैं हमारा जानकारी सही लगा होगा। इस तरह की जानकारी पाने के लिए बने रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।